मेरा नाम है करण और स्वागत है सी शार्प कोर्स की हमारी पांचवी वीडियो में। मुझे पता है इस वीडियो को आने में थोड़ी सी देर लग गई, किन्हीं रीजंस की वजह से मैं कुछ टाइम से वीडियो नहीं बना पा रहा था, लेकिन अब मैं पूरी तरीके से फिट हो चुका हूँ और ये वीडियोस भी अब मेरे हिसाब से तो कंटिन्यू रहेंगी। आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सी शार्प में Type Casting के बारे में। तो समझते हैं Type Casting होता क्या है। तो कास्टिंग का मतलब होता है कि आप कभी भी किसी एक चीज़ को किसी दूसरी चीज़ में आप, अ, कन्वर्ट करते हो या किसी दूसरी तरीके से देखते हो तो उसको कास्टिंग कहा जाता है। जैसे शेडो कास्ट होती है, या पानी को एक बॉटल से किसी कप में भरते हो तो पानी का जो शेप होता है वो कास्ट हो जाता है। तो इसी तरीके से अगर आप सी शार्प में एक डेटा टाइप को किसी दूसरे डेटा टाइप में कन्वर्ट करते हो तो वो होता है Type Casting, यानी कि आपने उस डेटा टाइप को कास्ट कर दिया किसी और चीज़ में। तो इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो क्या होता है ना, दो तरीके से Type Casting होती है। एक तो सी शार्प का कंपाइलर ऑटोमेटिकली इंटेलिजेंटली ये चीज़ कर देता है, यानी कि वो कैसे, जैसे मैं मान लीजिए एक इंटीजर वेरिएबल बनाता हूँ एक्स और इसको वैल्यू दे देता हूँ टेन की, ठीक है, और यहाँ पर मैं एक बना देता हूँ डबल वेरिएबल वाई और इसको मैं वैल्यू दे दूँ यहाँ पर एक्स की। तो आप क्या देखोगे ना कि एक्स जो था वो एक इंटीजर था और वाई जो था वो एक डबल था, तो दोनों के टाइप डिफरेंट थे, लेकिन यहाँ पर कोई भी एरर नहीं आई जब भी मैंने, अ, y को x की वैल्यू दी। तो हुआ क्या ना कि सी शार्प ने यहाँ पर इंटीजर को डबल में कन्वर्ट कर दिया और ये कन्वर्जन ऑटोमेटिकली हुआ क्योंकि मैंने कुछ स्पेशल कोड नहीं लिखा, मैंने बस वैल्यू डाल दी x की y में और वो वैल्यू का टाइप अपने आप ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो गया। तो यहाँ पर ऑटोमेटिक कास्टिंग हुई, जिसको हम इम्प्लिसिट Type Casting भी बोलते हैं। इम्प्लिसिट यानी ऑटोमेटिक, और ये ऑटोमेटिक Type Casting कब हो सकती है, आपको क्या लगता है? चलिए एक आपको मैं गैस करने के लिए सिचुएशन देता हूँ। आप एक पांच लोगों की फैमिली हो और आपको हम एक घर से निकाल के एक बंगलों में भेज दें, तो आप उस बंगलों में फिट हो सकते हो? जी हाँ, बिल्कुल हो सकते हो। लेकिन वहीं पर अगर उस बंगलों में दो सौ लोग रहते हैं और उनको हम बंगलों से निकाल के उस घर में भेज दें तो क्या वो उसमें फिट हो सकते हैं? नहीं, वो उस घर में फिट नहीं हो सकते। और अगर आप लोग ज़बरदस्ती फिट करने की कोशिश करोगे ना तो कुछ लोग बाहर रह जाएंगे। तो यही डिफरेंस होता है इम्प्लिसिट और एक्सप्लिसिट Type Casting में। तो इम्प्लिसिट Type Casting में क्या होता है कि एक छोटे साइज का वेरिएबल किसी बड़े साइज के डेटा टाइप में फिट हो सकता है, है ना। यानी कि इंटीजर का साइज जो है वो छोटा होता है और डबल का साइज बड़ा होता है, तो ऑटोमेटिकली सी शार्प कन्वर्ट कर देता है क्योंकि छोटे साइज का ऑब्जेक्ट बड़े मेमोरी में फिट हो जाएगा, तो ये ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाता है। और इसको अगर मैं रन करूं तो ये एक वैलिड प्रॉपर कोड है।
तो आप लोग क्या देखोगे ना कि यहाँ पर 10 प्रिंट हो चुका है, जो कि एक डबल है जिसको मैंने शुरुआत में इंटीजर की तरह डिफाइन किया था। लेकिन वहीं पर क्या होगा जब मैं इस इंट को डबल कर दूं और इस डबल को कर दूं इंट, तो अब आप लोग क्या देखोगे ना कि यहां पर एक एरर दिखाई दे रही है। क्या एरर है कि can not implicitly convert type double to int and explicit conversion exist. तो ये इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि कंपाइलर को लग रहा है कि डबल एक बड़े साइज की मेमोरी है, बड़े साइज का वैल्यू है, उसको आप एक छोटे में कैसे फिट कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको कंपाइलर को आदेश देना पड़ेगा कि आपको ज़बरदस्ती इस चीज़ को कन्वर्ट करना है। तो इसके लिए आप कुछ इस तरीके से इंट लिख के एक्सप्लिसिट Type Casting करोगे और ये आप मैन्युअली कर रहे हो। तो आपको एक चीज़ तो ये पता चली कि जो एक्सप्लिसिट Type Casting होती है वो मैन्युअली हो जाती है। तो इस तरीके से आप लोग Type Casting को कर सकते हो और ऐसे ये चीज़ काम करती है। इसी तरीके से और भी चीज़ें होती हैं, Type Conversion के कई मेथड्स होते हैं जिसमें आपको इंटरनल मेथड्स मिल जाते हैं किसी चीज़ को एक्सप्लिसिटली कन्वर्ट करने के। वो हम डिस्कस करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम सी शार्प में यूज़र से इनपुट लेना सिखाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।